सो हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग। सो दोस्तों, आप लोगों के लिए एक और बहुत ही अच्छी जानकारी लेके आया हूं, जिसमें से जो व्यक्ति हाई स्कूल और इंटर में नंबर कम प्राप्त किए हैं किसी विषय में, आप दो या तीन विषय में कम नंबर आप प्राप्त किए हैं, तो उनके लिए आप स्क्रूटनी फॉर्म कैसे आवेदन करेंगे। स्क्रूटनी जो फॉर्म होता है आप दोबारा से परीक्षा देने के लिए, उसको आप अप्लाई कैसे करेंगे और उसकी क्या है डेट, लास्ट डेट। देखिए हर चीज़ की लास्ट डेट होती है, तो लास्ट डेट उसकी क्या है और कहाँ से वो फॉर्म मिलेगा, कहाँ से आप अप्लाई करेंगे, एक ही वीडियो में आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। तो वीडियो में आप लोग कंटिन्यू बने रहो, आप चाहे हाई स्कूल के हो या चाहे इंटर के हो, तो सभी लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको आ जाना है यूपीएमएसपी की वेबसाइट पर। ये आप देख पा रहे हैं, ये हमने जो यहाँ पे ये देख पा रहे हैं U P M S P dot E D U dot in पर आपको आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद में आपको थोड़ा सा इसको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करते हुए आप जाएंगे और नीचे आप जाएंगे तो आपको देखिए एक ये वाला ऑप्शन मिलेगा जो थोड़ा सा हाईलाइट, मैं बस को थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। आपको एक ये ऑप्शन मिलता है। देखिए आप लोग वीडियो में बने रहे, मैं आपको सब चीज़ बताऊंगा, यहाँ से कहीं आपको दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देख पा रहे हैं हाई स्कूल इंटरमीडिएट की उत्तर पुस्तिकाओं की स्क्रूटनी के लिए ऑनलाइन आवेदन परीक्षा 2023, अंतिम तिथि 19/5/2023। डेट आपको मालूम पड़ गया ना, 19/5/2023। इस डेट के पहले आपको आवेदन कर देना है, नहीं तो आपका ये आवेदन सबमिट नहीं होगा। तो चलिए हम इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद में आपके पास में यहाँ पर देखिए कुछ लिंक्स मिल जाएंगे। तो आपको थोड़ा सा नीचे देखना है, यहाँ पे जो आपका न्यू करके ये हाईलाइट कर रहा है, ठीक है, ये दिया है इंटरमीडिएट की स्क्रूटनी के लिए, यहाँ पे जहाँ पे लिखा हुआ है लिंक खोलें इस पर, ठीक है, तो आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, देखिए लिंक खोले पर क्लिक करेंगे तो आपके पास में इस तरह से पेज खुल के आ जाएगा। इसकी जो डेट है उस स्क्रूटनी की, वो आप इसको पढ़ने के लिए आप यहाँ पे नोटिस का जो ऑप्शन दिया है इस पर इस पर देख सकते हैं आप, ठीक है, पूरा नोटिस आप जो निर्देश है वो पढ़ सकते हैं। अंतिम तिथि देखिए यहाँ पे ऊपर दिया हुआ है 19/5/2023, ठीक है, 19 के पहले पहले आपको अप्लाई कर लेना है। अब देखिए आपको यहाँ पे देखिए जो ट्रेजरी वाला फॉर्म होता है, ये देखिए इस फॉर्म को पहले डाउनलोड करना पड़ेगा। ओके, नोट treasury challan form डाउनलोड करें, इसको आपको पहले यहाँ से डाउनलोड करना। तो मैं देखिए आपको दिखाता हूँ, इसको डाउनलोड कर लेना होगा। डाउनलोड जैसे ही आप लोग इसको कर लेंगे तो आपके पास में ये ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके से आपके पास में ये फॉर्म आ जाएगा। इस फॉर्म को आपको अच्छे से भर लेना होगा, ठीक है। इस फॉर्म में सारा, ये फॉर्म कैसे भरते हैं मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, उसको आप जाके हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो इस फॉर्म को पूरा भर देना है और आपको ये जाके बैंक में चालान सबमिट कर देना होगा। ओके, चलिए ये ये सारा कुछ आप कर लेंगे, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दी, उसको जाकर देख सकते हैं। अब चलिए अप्लाई कैसे करेंगे उसके लिए देखते हैं। पहले आपको ये डाउनलोड करना है, उस वीडियो को देख के आपको भर लेना सही से, उसके बाद आपको आवेदन करना है। तो हमें करना है इंटरमीडिएट का, ठीक है। आपको जो करना है उस पर क्लिक। देखिए यहाँ पे लिखा है इंटरमीडिएट के लिए ऑनलाइन आवेदन करने हैं, तो यहाँ पर क्लिक करें। तो हम क्या करेंगे, इसी पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक जैसे आप करेंगे तो आपके पास में एक नया पेज खुल के आएगा। यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा परीक्षार्थी का रोल नंबर, दूसरा है परीक्षा केंद्र संख्या जो प्रवेश पत्र में होती है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर टाइप करनी है। तो चलिए इसको हम टाइप कर लेते हैं फटाफट यहाँ से। तो पहला जो ये पूछ रहा है क्या है, रोल नंबर। तो आपको सबसे पहले अपना इस जिसका अप्लाई करना चाहते हैं उसका आपको रोल नंबर यहाँ पर टाइप करना होगा। तो हम चलिए रोल नंबर यहाँ पर टाइप कर दिए और नीचे आपसे पूछ रहा है ये परीक्षा केंद्र का कोड, ठीक है। जो भी इस कोड को क्या होता है, ये कोड आपको सब जगह नहीं मिलता है, या आपके अपने प्रवेश पत्र में कोड होगा, ठीक है। इसको आप यहाँ से अप्लाई कर लेंगे। यहाँ पे मैं जो कोड हमको मिला था वो कोड हम यहाँ पर टाइप कर दे रहे हैं, ओके। मैंने कोड को टाइप किया और यहाँ पर नीचे आपको दिया है गेट डाटा का ऑप्शन दिया गया है, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए आपके पास में ये सारा कुछ खुल के उसका डाटा आ चुका है। परीक्षार्थी का क्या नाम है, ठीक है, माता का क्या नाम है, पिताजी का क्या नाम है, सब कुछ आपको यहाँ पे शो कर जाएगा। जनपद code, school code, centre code, सब कुछ आपको दिखाई पड़ेगा यहाँ पे। और थोड़ा सा नीचे आप आएंगे, नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं आपके सारे विषय दिखाई पड़ रहे होंगे, जनरल हिंदी, ठीक है, इंग्लिश, मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री। जिन जिन विषय में आप अगर आप पांचों विषय में लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। देखिए यहाँ पे पांच विषय दे रखे हैं, जिस पर आपको करना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। इस तरह से आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना होगा। और ध्यान दें ये जितने विषय आप सेलेक्ट करेंगे पर विषय का आपको चार्ज भी देना होगा। थोड़ा सा आप नीचे जाएंगे और यहाँ पर देखिए चार्ज कितना हो गया, पंद्रह सौ रुपया, ओके। तो पंद्रह सौ रुपया आपको देना पड़ेगा तीन उसका, यानी कितना पड़ रहा है आपका, ये देखिए यहाँ पे दिया गया है हेतु प्रश्न पत्र पाँच सौ रुपये शुल्क है निर्धारित है, ठीक है। पर उसका आपका पर विषय का आपको पाँच सौ रुपये निर्धारित है। तो जितने विषय आप सेलेक्ट करेंगे उतना आपको यहाँ पे चार्ज देना पड़ेगा। और वो जो चार्ज आपको है वो पहले आपको ट्रेजरी फॉर्म जमा करके बैंक में जाके चालान करना होगा, ओके। ये करने के बाद में फिर यहाँ पे आपको देखिए आपको ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे दिया गया है जमा की गई धनराशि, कितना आपने पैसा जमा किया बैंक में, वो आपको अमाउंट यहाँ पर टाइप कर देना होगा। और जब आप अमाउंट जमा करेंगे तो आपको एक चालान संख्या मिलेगी। तो इस चालान, ये जो कॉलम दिया गया है इस पर आपको चालान संख्या भर देनी होगी। और वो जो ट्रेजरी में शुल्क जमा करने की तिथि क्या थी, किस दिन आपने उसको जमा किया है, वो आपको यहाँ पर करना होगा।
फिर पूछ रहा है ट्रेजरी बैंक का नाम जहाँ शुल्क जमा किया है, किस बैंक में आपने जमा किया है उस बैंक का आपको नाम, जैसे कि मान लीजिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है तो आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लिख देना होगा। ये हम करने के बाद में थोड़ा सा नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पर देख पा रहे हैं चालान का फ़ोटो जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और फाइल का साइज हंड्रेड के बी से वन एम बी के बीच में होना चाहिए। तो ये आपको ध्यान देना है, जो आपको चालान एक मिलेगा, ठीक है, जो आप ट्रेजरी जमा करके आए हैं आपको वो वापस मिलेगा चालान, ठीक है। वहाँ पर आपको उसको स्कैन करना है, अपने सिस्टम में स्कैन कर लेना है और सौ के बी से वन के वन एम बी के अंदर होना चाहिए। ये इतना बना लेंगे। बनाने के बाद में आपको फिर जहाँ पे ये दिख रहा है ना चालान का स्कैन कॉपी डाउनलोड करें, ये देखिए जहाँ पर लिखा है चूज फाइल, ठीक है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, फाइल को। फिर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, आपको यहाँ पे दिया गया है सेव स्क्रूटनी एप्लीकेशन, इस पर आप क्लिक करके इसको सेव कर देंगे तो आपका ये अप्लाई प्रॉपर तरीके से हो जाएगा। ओके, तो ये सारा कुछ करने के बाद में आप चाहें तो अपने कॉलेज से संपर्क कर लें, कॉलेज में जाके फॉर्म जमा कर सकते हैं, या फिर अगर ये सारा कुछ नहीं कर पा रहे तो एक बार जाके अपने आप कॉलेज में बाबूजी से संपर्क कर लें, तो बाबूजी आपको पूरा गाइडेंस दे देंगे कैसे कैसे आपको करना है, जिसमें से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। क्योंकि ये सब जाके वहाँ पे बैंक में जमा करना बहुत ही झंझट वाला काम होता है। तो स्वयं से करना चाहते हैं आप स्वयं से कर सकते हैं, मैंने आपको तरीका बता दिया है। प्लेटफॉर्म ये ओपन प्लेटफॉर्म है, वहाँ से आप कर सकते हैं। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो अपने स्कूल के जो बाबूजी हैं उनसे आप जाके संपर्क करो, तो आपका काम आसानी से हो जाएगा। तो जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना, जिससे क्या होगा कि इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी सारे लोग को हेल्प मिल जाएगी, वो अपना लोग घर बैठे भी आवेदन कर सकते हैं। तो लाइक करो इस वीडियो को, ठीक है, और शेयर करो, और चैनल पे नए हो तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सो मिलते हैं ऐसे न्यू वीडियो के साथ में, किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तब हमें कमेंट में बोल सकते हैं। तब तक जय हिंद, जय भारत।